डियर स्टूडेंट्स, आज हम पढ़ेंगे Amino Acids के कुछ रिएक्शंस। ये जो रिएक्शंस होते हैं Amino Acids में, वो दो फंक्शनल ग्रुप के कारण होते हैं, क्योंकि उसमें Amino group भी होता है और उसमें कार्बोक्सिलिक ग्रुप भी होता है। पर कुछ एक रिएक्शन उसमें ऐसे होते हैं जिसमें वो दोनों का मिला जुला प्रभाव दिखाता है। तो हम इसको तीन ग्रुप्स में डिवाइड कर सकते हैं इसके रिएक्शंस को। एक तो वो रिएक्शन जो सिर्फ NH2 group की वजह से होते हैं, दूसरे वो रिएक्शन जो सिर्फ COH group की तरह वजह से होते हैं, और तीसरे वो रिएक्शन जो NH2 और COH group इन दोनों के कारण होते हैं, इनके मिले जुले प्रभाव को दिखाते हैं। तो आज हम इसमें इसी श्रृंखला में आज हम पढ़ेंगे वो रिएक्शंस जो इसमें Amino group की वजह से होते हैं, यानी कि इसके बेसिक कैरेक्टर को जो शो करते हैं। बेसिक कैरेक्टर को शो करने वाले रिएक्शन में सब सर्वप्रथम जो आएगा, सबसे सरल जो रिएक्शन है वो इसका रिएक्शन है मिनरल एसिड्स के साथ। मिनरल एसिड यानी कि एसिड अगर इसमें डालेंगे जैसे कि HCl, तो नेचुरली H positive जो है एसिड, वो H positive को इलेक्ट्रॉन पेयर चाहिए, कहां से मिलेगा? नाइट्रोजन के लोन पेयर से। तो वो नाइट्रोजन पे अटैक करेगा तो बन गया NH3 positive. Nitrogen ने लोन पेयर दे दिया और Cl negative, यानी कि किसका फॉर्मेशन हो गया? Salt formation. So this reaction shows the basic nature, that is the presence of amino group. ये उसी प्रभाव को दिखाता है जो कहते हैं कि एसिड्स और बेस जब रिएक्ट करते हैं तो सॉल्ट बनाते हैं, तो एसिड के साथ ये बेस रिएक्ट कर रहा है और क्या बन जा रहा है, ये सॉल्ट बन जा रहा है उसकी प्रेजेंस में। तो इस, इसका सबसे सरल रिएक्शन है, सबसे इजी रिएक्शन है। अब दूसरा रिएक्शन जो हम कहते हैं इसका एसाइलेशन रिएक्शन। ये एसाइलेशन रिएक्शन जो है ये नाइट्रोजन ग्रुप के प्रोटेक्शन के लिए भी यूज किया जाता है। एसाइलेशन रिएक्शन यानी कि एसिड क्लोराइड या एनहाइड्राइड के साथ इसका रिएक्शन होता है, उसको कहते हैं हम एसाइलेशन रिएक्शन। अब इसमें क्या होगा कि जो हमारा amino acid, remember all these are alpha amino acid, R C H C O H, यानी जो हमारा कार्बन अल्फा कार्बन है सी ओ एच के सापेक्ष, वो जो है क्या लगा है उसमें Amino group, तो alpha amino acid, alpha amino acids जो नेचुरली अकरिंग जो होते हैं हमारे amino acids, alpha amino acid. इसका हमने करा एसिटाइल क्लोराइड के साथ रिएक्शन, तो रिएक्शन को उसी ढंग से होता है जैसे फ्रीडल क्राफ्ट्स वगैरह रिएक्शन होते हैं, इस तरह से मतलब हमारा बन जाएगा, बेस की प्रेजेंस में होता है, तो बेस की प्रेजेंस में रिएक्शन होगा तो naturally C H three C O, C को इलेक्ट्रॉन चाहिए, कहां से मिलेंगे, क्योंकि इसमें से सी एल निकल गया, सी एल निकला तो ये इलेक्ट्रॉन्स कहां से मिल गए इसको, इसको मिल गए नाइट्रोजन से, यानी कि हमारा क्या बन गया ये एन एसिटाइल डेरिवेटिव। ये Amino group के प्रोटेक्शन के लिए भी यूज होता है। कई जगह रिएक्शंस में जहां हम ये चाहते हैं कि NH हमारा ग्रुप जो है NH2 ये रिएक्ट ना करे, खाली COH वाला कोना रिएक्ट करे, तो इसको प्रोटेक्ट करने के लिए भी इस तरह से इसका ये एन एसिटाइल डेरिवेटिव बनाया जाता है। तो ये भी इसका क्या दिखाता है, कौन सा बिहेवियर दिखाता है, ये बिहेवियर दिखाता है इसका नेचर की इसमें कौन सा ग्रुप प्रेजेंट है, क्योंकि C H three C O जो है जब सी एल निकल जाएगा तो इसको इलेक्ट्रॉन्स चाहिए, तो इलेक्ट्रॉन्स वो कहां से मिलेंगे, अमीन, अमीन नाइट्रोजन के ऊपर जो इलेक्ट्रॉन्स प्रेजेंट है बेस, तो उससे मिलेंगे। तो उसका वो बिहेवियर, बेसिक बिहेवियर दिखाता है due to the presence of N H. The next reaction in this series is the benzoylation reaction. Benzoylation reaction is similar to the acetylation reaction which we did earlier, except in this case, uh, rather than CH3COCl, इसमें यूज होता है बेंजोइल क्लोराइड। तो बेंजोइल क्लोराइड जब इसके साथ रिएक्ट करेगा तो फिर से बेस की प्रेजेंस में HCl निकल आएगा और हमारे पास जो बनेगा ये ग्लाइसिन के साथ दिखा रखा है यहाँ, उसका खास कारण है, वैसे सभी के साथ बेंजोइलेशन होता है, पर इसलिए क्योंकि ग्लाइसिन के साथ जब ये रिएक्ट करेगा तो इसका जो बेंजोइल ग्लाइसिन जो डेरिवेटिव बनेगा इसको हिपोरिक एसिड भी कहते हैं, क्योंकि हिपोस का मतलब, अ, हॉर्स ग्रीक में होता है, तो क्योंकि ये हॉर्स यूरिन में मिलता है बहुत ये एसिड, तो इसलिए इसका नाम हिपोरिक एसिड। मतलब ये क्या रिएक्शन है, बेंजोइलेशन, हम्म, जैसे एसिटाइलेशन वैसे ही बेंजोइलेशन। इसके बाद का जो अगला रिएक्शन है जो हम करेंगे वो है रिएक्शन इसका नाइट्रस एसिड के साथ। अब नाइट्रस एसिड के साथ जो इसका रिएक्शन है ये कहलाता है Van Slyke amino, uh, method for nitrogen determination. तो वैन स्लाइक अमीनो नाइट्रोजन का डिटर्मिनेशन यानी कि Amino Acid में नाइट्रोजन जो प्रेजेंट है तो उसका डिटर्मिनेशन इस मेथड से होता है, क्योंकि जैसा दिख रहा है कि इसमें क्या होगा कि Amino Acid जब रिएक्ट करेगा तो उसके साथ क्या बना लेगा, हाइड्रोक्सी डेरिवेटिव, क्योंकि एच एन ओ टू, और एक जो है नाइट्रोजन जो बनेगा उसका एक जो एटम आता है वो कहां से आएगा, एक तो आएगा हमारे, अ, नाइट्रस एसिड के नाइट्रोजन से और दूसरा नाइट्रोजन जो आएगा वो आएगा हमारे Amino Acid से। तो 50% उसका Amino Acid से आता है, तो इसलिए ये मेथड जो है ये यूज करी जाती है for determination of nitrogen in Amino Acids. ये नाम से जानी जाती है ये Van Slyke method of determination. उसके बाद का जो अगला रिएक्शन है वो भी इसलिए इंपॉर्टेंट है जो हम करेंगे फिफ्थ रिएक्शन, वो है इसका रिएक्शन डाइनाइट्रोफ्लोरोबेंजीन के साथ। और ये इंपॉर्टेंट क्यों है आप देखेंगे, क्योंकि इसमें क्या होगा कि जो सेंगर्स रिएजेंट भी बोलते हैं इसको, टू फोर डाइनाइट्रोफ्लोरोबेंजीन, NH2 फिर से Amino group के कारण ये रिएक्शन हो रहा है। तो रिएक्शन जैसा बताया जा रहा है इंपॉर्टेंट इसलिए है क्योंकि इसमें ये रिएक्शन फिर बेस की प्रेजेंस में होगा, HF फिर से NH2 HF निकल गया और HF जब निकल गया तो क्या बनेगा, जहाँ पे हमारा फ्लोरीन था, फ्लोरीन निकला तो नेचुरली इलेक्ट्रॉन्स जो हैं कहाँ से पूरी हुई, इलेक्ट्रॉन्स किससे मिले, इलेक्ट्रॉन्स जो मिले वो मिले कहाँ से, नाइट्रोजन, बेसिक नाइट्रोजन अगेन। तो इसका जो डेरिवेटिव बन जाएगा N H C H R C O O negative N A positive, basic medium है, हम्म, तो इसलिए एन ए पॉजिटिव। तो ये जो इसका डेरिवेटिव है, अब आप देख रहे हैं क्या हुआ कि जो इसका कोना था that is the N terminal, nitrogen वाला कोना, क्योंकि Amino Acid में देखिए दो कोने होते हैं, एक होता है इसका सी टर्मिनल जहाँ सी ओ एच होता है और दूसरा होता है इसका एन टर्मिनल जहाँ पे क्या होता है हमारा एन एच टू प्रेजेंट होता है। अब जहाँ पे बहुत लंबी चेन है और अगर उसमें कोने में जहाँ पे एन एच टू प्रेजेंट होगा वही वाला हिस्सा इससे रिएक्ट करेगा और इसका सॉलिड क्रिस्टलाइन डेरिवेटिव बन जाता है, बहुत अच्छा डेरिवेटिव बन जाता है, D N F P derivative जो बनता है। तो इसको इसीलिए एन टर्मिनल, अ, रेजिड्यू के जो है डिटर्मिनेशन के लिए भी यूज किया जाता है Amino Acids में, क्रिस्टलाइन डेरिवेटिव जो बनता है हमारा, जिसको D N F P derivative कहते हैं। और इस रिएजेंट का नाम होता है सैंगर्स, इस रिएजेंट को सैंगर्स रिएजेंट बोला जाता है। ये जो सिक्स्थ रिएक्शन है ये है अब इसका डीएमिनेशन। डीएमिनेशन जैसा कि नाम से ही प्रकट हो रहा है कि Amino group को अलग कर देना। तो ये डीएमिनेशन रिएक्शन हाइड्रोजन आयोडाइड की प्रेजेंस में आपने देखा है कैसे इसमें से एन एच थ्री निकल गया, N H two with N H positive forming N H three, deamination. तो साथ और क्या बन गया, आर सी एच टू, क्योंकि एक एच वहाँ से निकला तो बन गया R C H two C O H. ये तो डीएमिनेशन, अ, जनरल रिएक्शन है डीएमिनेशन का, यानी कि Amino group का इसमें से निकलना in the presence of, in other words N H two has been removed, uh, so that's why the name is deamination. But in living organisms जो ये रिएक्शन होता है उसको वो हम बोल सकते हैं ऑक्सीडेटिव डीएमिनेशन। ये लिवर किडनी के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट रिएक्शन है, ये बायोकेमिस्ट्री में बहुत इंपॉर्टेंट है, क्योंकि इसमें क्या होता है, डीएमिनेशन तो होता ही होता है, एन एच टू ग्रुप तो निकलता ही निकलता है, साथ में ऑक्सीडेशन भी हो जाता है, यानी कि उस पोजीशन में ऑक्सीजन लग गई तो उससे कीटो एसिड बनता है। तो ये हमारी लिवर किडनी वगैरह खासकर लिवर में ये मैकेनिज्म वहाँ के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। एंजाइम्स की हेल्प से होता है, अमीनो ऑक्सीडेज एंजाइम्स की हेल्प से होता है। यहाँ तो इस तरह दिखा रखा है। तो क्या होगा देखिए, पहले ऑक्सीजन की प्रेजेंस में क्या बन गया? Imino acid. इमिनो कैसे बना यहाँ? इमिनो इस तरह बना कि इसमें ऑक्सीडेशन हुआ तो ये क्या निकल गया यहाँ से? देखिए, एक वैलेंसी कम हो गई ना, ऑक्सीडेशन हो रहा है, एच निकल गया तो इसने नाइट्रोजन फिर से लोन पेयर उसके साथ क्या बना लिया? डबल बॉन्ड है, एक एच वहाँ से, एक एच यहाँ से, तो डबल बॉन्ड बन गया, क्योंकि इसकी भी एक वैलेंसी, इसकी भी एक वैलेंसी कमी ना, इमिनो कैसा एसिड? इमिनो। अब ये इमिनो एसिड जो है ये वाटर के साथ रिएक्ट करके हमें क्या दे देगा? कीटो एसिड। क्यों? वाटर के साथ रिएक्ट करेगा तो यहाँ से NH3 निकल जाएगा, NH3 निकल गया और NH और दो ये H है, NH3 निकल गया तो NH3 निकला तो जहाँ डबल बॉन्ड NH था वहाँ क्या आ जाएगा? डबल बॉन्ड CO, मतलब हमारा फॉर्मेशन हो गया कीटो एसिड का। तो इसमें पहला तो था जो ऑक्सीडेटिव नहीं है वैसा डीएमिनेशन, और दूसरा डीएमिनेशन ऑक्सीडेटिव डीएमिनेशन जो कि हमारे ऑर्गेनिज्म के अंदर होता है, जो हमारे बॉडी के अंदर होता है, बायोकेमिस्ट्री के लिहाज से बहुत इंपॉर्टेंट है। एंजाइम्स इसको कैटलाइज करती हैं, जिसमें डीएमिनेशन भी होगा यानी कि NH2 group भी निकलेगा, साइड बाय साइड ऑक्सीडेशन भी होगा यानी कि वो कीटो में एसिड में चेंज हो जाएगा, हमारा अमीनो एसिड चेंज हो जाएगा किसमें? कीटो एसिड में चेंज हो जाएगा। इसके बाद का जो हम अगला रिएक्शन करेंगे वो रिएक्शन है एरोमेटिक एल्डिहाइड्स का। उसका ये यूज होता है हमारा जो रिएक्शन है एरोमेटिक एल्डिहाइड्स के साथ, ये यूज होता है हमारे शिफ्स बेस वगैरह बनाने के लिए। किस तरह हमारा शिफ्स बेस बनता है ऐसे देखिए एरोमेटिक एल्डिहाइड है, शिफ्स बेस जैसा कि मालूम ही है, जो फिर से NH2 की वजह से है ये रिएक्शन है। तो अब क्या होगा देखिए, C H double bond O, double bond O, तो फिर से C positive O negative, O में क्या लग गया NH2 का H, तो इससे वो चेंज हो गया OH में, और N किसके साथ जुड़ गया? C के साथ, कार्बोनाइल C के साथ, एल्डिहाइड के साथ, तो बन गया C six H five C H O H N H, और अमीनो एसिड है, बाकी तो पोर्शन वही रहेगा। देखिए C H R C O H, इसको तो आप ना छेड़ें क्योंकि ये पोर्शन हर एक में उस तरह ही है, क्योंकि हम रिएक्शंस को इस तरह कर रहे हैं कि जिससे सिंप्लीफाई करके कर रहे हैं, इजी पड़े। तो ये पोर्शन तो इस तरह ही रहेगा, ये वाला जो पोर्शन है। अब फर्दर इसमें से H2O निकल गया, OH और H, as a result हमारा क्या बन गया? शिफ्स बेस। ये जो बना है इसको क्या बोलते हैं? शिफ्स बेस बोलते हैं। शिफ्स बेस ये कई एंटी माइक्रोबियल एक्टिविटी वगैरह स्टडी करने के काम में आता है, मेटल्स के साथ इसको लिंक करके। तो शिफ्स बेस कैसे बना? एरोमेटिक एल्डिहाइड से बना, कंडेंसेशन टाइप का रिएक्शन हुआ, सी ओ एच कार्बन जो है न्यूक्लियोफिलिक उसमें अटैक, और उसके बाद H और OH ये निकला। H कहाँ से निकला? नाइट्रोजन से। OH कहाँ से निकला? कार्बन से। और इन दोनों के बीच में क्या बन गया? ये डबल बॉन्ड। हम्म, इसको कहते हैं Schiff's base. C H O की जगह आ गया एन, बस यही हुआ है। नटशेल में कहना चाहिए तो क्या निकल गया? H two O. H two किसका? एन एच टू का एच टू और ओ किसका? एल्डिहाइड का ओ। तो जो फॉर्मेशन हुआ वो बन गया Schiff's base. Now the next reaction is a very simple and easy reaction, which is a reaction with carbon dioxide. On carbon dioxide, when it reacts with an alpha amino acid, what is formed basically is a structure which is very simple. Carbon dioxide is just inserted or added onto it. In other words, we get the formation of R N H two C O H. तो आर एन एच बीच में क्या इंसर्ट हो गई देखिए, सी सी ओ ओ, तो क्या बन गया? R N H R C H N H C O H. Simply C O two जो है वो इंसर्ट हो गई है किसमें? Amino group, इसीलिए रिएक्शन जो है ये अमीनो का रिएक्शन कहलाता है। तो हम लोगों ने इसमें आज जितने रिएक्शंस देखे वो किसके कारण थे? इसके बेसिक नेचर को दिखाते हैं, और वो बेसिक नेचर को दिखाने के अलावा ये दिखाते हैं इसकी बेसिसिटी को जो प्रकट करते हैं कि किस तरह इसमें दो फंक्शनैलिटी होती हैं और वो दोनों इंडिपेंडेंटली एक्ट कर रही हैं। अमीनो अपना प्रभाव अलग दिखा रहा है, सीओएच के रिएक्शंस हम इसके बाद पढ़ेंगे। तो हमने अब जो रिएक्शंस पढ़े वो कौन से? पहले तो इसका सबसे सरल रिएक्शन मिनरल एसिड के साथ सॉल्ट बनाना, एसाइलेशन एसिटाइल क्लोराइड के साथ, बेंजोइलेशन किसके साथ? बेंजोइल क्लोराइड के साथ, और नाइट्रस एसिड के साथ जो रिएक्शन पड़ा वो वैंसलाइक मेथड जो डिटर्मिनेशन नाइट्रोजन के लिए होती है। फिर हमने देखा डीएनएफबी यानी कि सैंगर्स रिएजेंट के साथ इसका रिएक्शन जो एन टर्मिनल इसका कोना है वो रिएक्ट करता है, इस क्रिस्टलाइन कंपाउंड बनता है, इसलिए उसके लिए यूज करा जाता है ये एन टर्मिनल रेजिड्यू के लिए, डिटर्मिनेशन के लिए। फिर हमने देखा इसका डीएमिनेशन रिएक्शन जो कि सादा डीएमिनेशन भी हो सकता है, सिर्फ Amino Acid अगर निकला और सिंपल एसिड बन गया, या ऑक्सीडेटिव डीएमिनेशन जहां हमारा एन एच टू तो निकला पर उसकी जगह क्या लग गया वहां पे ऑक्सीजन, तो क्या बन गया? कीटो एसिड बन गया। फिर हमने देखा शिफ्स बेस का फॉर्मेशन जो होता है किसके साथ? एरोमेटिक एल्डिहाइड के साथ। और ये रिएक्शन जो लास्ट रिएक्शन है, रिएक्शन है कार्बन डाइऑक्साइड के साथ, जिसमें एक सिर्फ कार्बन डाइऑक्साइड का इंसर्शन सा कहना चाहिए हो जाता है विथ the group NH2 कुछ निकलता नहीं है इसमें तो NH2 के साथ तो एसिड NHCOOH ये बन जाएगा। So these were all the reactions for the amino group. इसके बाद फिर हम करेंगे रिएक्शंस जो होते हैं किसके कारण, कार्बोक्सिलिक ग्रुप के साथ कारण, और फिर कुछ रिएक्शंस जो होते हैं जो मिला जुला प्रभाव होता है किसका, कार्बोक्सिलिक का और अमीनो का, जिन रिएक्शंस में फिर वो स्टडी करेंगे।